हेलो एवरीवन, तो हम अपना चैप्टर कर रहे थे बेटा political science twelfth class, parties and party system in India. That is the second part of your chapter. और इसमें हमारा जो टॉपिक है fall of the Congress system. जैसे हमने पहले अपने टॉपिक में डिस्कस किया था कि 1967 तक लगभग, ठीक है, अब ये फोर्थ जनरल इलेक्शन है हमारा, चौथा आम चुनाव। पहले तीन आम चुनावों में पूरी तरह से कांग्रेस की मेजॉरिटी रही, पूरी तरह से कांग्रेस का प्रभुत्व जो है वो भारत में छाया रहा। तो फोर्थ जनरल इलेक्शन में जो है इसमें थोड़ा चेंज आ जाता है। जैसे कि पहले वीडियो में भी मैंने आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया था कि ये मैप आपको दिखाई दे रहा है कैसे जो है हाफ ऑफ स्टेट में कांग्रेस की बजाय दूसरी पार्टीज़ को अब सपोर्ट मिलना स्टार्ट हो गया था, मेजॉरिटी मिलनी स्टार्ट हो गई थी। तो उसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस कर रहे हैं। That is the fourth general election 1967, उन्नीस सौ सतासठ में हमारे चौथे आम चुनाव होते हैं। Economic crisis such as failure of monsoon, drought, decline in agriculture's production, serious food shortage, depletion of foreign exchange reserves, drop in industrial production and exports. अब देखो वहाँ की थोड़ी सी आपको व्यवस्था बताई जा रही है कि उस टाइम जब ये चौथे आम चुनाव होने थे तो क्या दशा थी भारत की, क्या देश में हो रहा था। मानसून फेल हो गया था, सूखा पड़ रहा था, जिसकी वजह से हमारी जो कृषि में जो फसलें हैं पूरी तरह से ख़राब हो चुकी थी। इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो गई थी कि लोगों को खाने के लिए अनाज, जो हमारा एक स्टेपल फूड है, गेहूं और चावल, वो भी नहीं मिल पा रहे थे, ठीक है, जिसकी वजह से फ़ौरन जो हमारी विदेशी मुद्रा है उसमें भी बहुत ज़्यादा गिराव आ गया, ठीक है। एक्सपोर्ट करना तो बहुत दूर की बात रही, जब हम अपने देश में रहने वाले देशवासियों के लिए ही हम अनाज नहीं जुटा पा रहे हैं। First decision of the Indira Gandhi government was to devalue the Indian rupee. तो ये पहला डिसीजन जो इंदिरा गांधी ने उस टाइम पे लिया। हालांकि जब हम चैप्टर को पूरा थ्रोली पढ़ते हैं हमें पता चलता है कि ये उसकी मजबूरी भी रही होगी उस टाइम पे हमारे प्रधानमंत्री की, इंदिरा गांधी जी की, कि उस टाइम पे रुपए का अवमूलन उसने करवा दिया। अब ये क्या होता है रुपए का अवमूलन, ठीक है। अब देखो जो अमेरिकन करेंसी है डॉलर, ठीक है, उसके इक्वल में जो हमारा रुपए है वो पहले उस टाइम पे एक रुपए की कीमत जो है वो वहाँ के एक डॉलर की कीमत हमारे पाँच रुपए के बराबर होती थी। ये उस टाइम की बात मैं आपको बता रही हूँ। तो अब इंदिरा गांधी ने, क्योंकि हमें फूड जो है, अनाज जो है वो हमें बाहर से लेना पड़ा, मैंने आपको बताया कि फूड क्राइसिस बहुत ज़्यादा हो गए थे, अनाज की कमी हो गई थी, खाने के लिए भी लोगों को जो है वो नहीं मिल पा रहा था, दैट्स वाई हमें जो है अनाज बाहर से ख़रीदना पड़ा, ठीक है। तो अमेरिका ने जो है कुछ शर्तें लगा दी रुपए के अवमूलन की, कि ये जो डॉलर है ये पाँच रुपए की बजाय कितनी इसकी कीमत कर दी जाए, सात रुपये, ठीक है। अब कीमत जब सात रुपये हो जाएगी तो इट मीन्स जब हम उनसे चीज़ खरीदेंगे तो उनको ज़्यादा पैसा देंगे। पहले पाँच रुपये के हिसाब से डॉलर में देना पड़ता था, अब सात रुपये के हिसाब से देंगे। तो ये इसका पहला डिसीजन जो गलत हो गया कि इसने रुपए का अवमूलन जो है वो उस टाइम पे स्वीकार कर लिया। People started protesting against the increase in the prices of essential commodity, food Scarcity and growing unemployment. लोगों ने अब छोटे छोटे प्रोटेस्ट, छोटे छोटे जो है आंदोलन, विद्रोह करने शुरू कर दिए थे कि जो फूड, जो खाने पीने की चीज़ें हैं उनकी कीमतें इतनी ज़्यादा बढ़ रही हैं, बेरोजगारी इतनी ज़्यादा आ गई हैं, ठीक है। Bandhs and hartals were frequently called across the country. बंद जो हैं, जैसे हड़तालें होती है ना, हड़ताल हो गई, बंद कर दी, फैक्ट्रीज बंद कर दी, दुकानें बंद कर दी, तो ये आम बातें हो गई। लोगों ने ऐसे जो है अपना विद्रोह जताना शुरू कर दिया। Government saw the protest as law and order problem and not as an expression of people demands. अब गवर्नमेंट क्या कर रही थी, ये आंदोलन जो है वो सारे देख रही थी और उनको दबाने की कोशिश कर रही थी। This led to communist and socialist parties launching protest for greater equality. अब यहाँ पर देखो क्या हो गया कि कांग्रेस का जो सिस्टम इतना चला आ रहा था ना इतने दिनों से, तो उसमें क्या फ़ायदा मिल गया। अब सीपीआई जो पार्टी थी, जो दूसरी छोटी छोटी रीजनल पार्टी थी, उनको मौका मिल गया कि भाई यही सही टाइम है, जो है इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम देश में क्रिएट हो रही है, अब कांग्रेस को गिराया जाए, कांग्रेस के खिलाफ जो है वो खड़ा हुआ जाए। और उसी टाइम पे अब देखो, ये मैंने आपको बता रखा है कि उस टाइम पे दो युद्ध भी हमें फेस करने पड़े थे, उन्नीस सौ बासठ का युद्ध, उन्नीस सौ पैंसठ का युद्ध, ठीक है, चीन के साथ जो हुआ और उन्नीस सौ पैंसठ में जो पाकिस्तान के साथ, यानी ये दो युद्ध भी हमें उस टाइम पे देखने पड़े, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम, एक तो पहले ही देश में अनाज की कमी आ रही है, ऊपर से युद्ध की स्थिति जो है पैदा हो गई है, तो अब सारे हालात जो है वो ख़राब हो गए और जो केंद्र सरकार कांग्रेस की जो बनी हुई थी उसके खिलाफ जो है लोग खड़े हो गए। अब इस चीज़ का फ़ायदा किसने उठाया, दूसरे छोटे-छोटे जो दल थे, जो दूसरी छोटी-छोटी पॉलिटिकल पार्टी थी, उन्होंने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया और उन्होंने वही अपना सिस्टम बनाया एक नॉन कांग्रेसिम। अब यहाँ पर जो है अलायंस बनने शुरू हो गए, अलायंस यानी गठबंधन। अब दूसरी पार्टियों को मौका मिल गया कि भाई बस यही एक मौका है, जनता जो है कांग्रेस के विद्रोह में खड़ी है, ठीक है, जितने भी नेगेटिव पॉइंट कांग्रेस के हैं वो इस टाइम बाहर आ रहे हैं, तो यही एक मौका है इन इलेक्शंस में कि अब क्या किया जाए, सारी पार्टीज को आपस में मिल जाना चाहिए और कांग्रेस को सत्ता में आने से रोकना चाहिए। तो इसको गैर कांग्रेसवादी प्रणाली इसको कहा गया, non Congress. The parties opposed to the Congress realized that the division of their votes kept the Congress in power. These parties, who were entirely different in their ideologies and programs, came together in different states to form anti-Congress front and entered into electoral adjustment of sharing seats. अब देखो छोटी-छोटी और पार्टियां थी, सीपीआई थी उस टाइम पे, जनसंघ भी उस टाइम पे हमारी जो है बन गई थी, एक जो जड़ है बीजेपी की, ठीक है, जनसंघ पार्टी। आरएसएस की अगर हम बात करें वो कोई पार्टी नहीं थी, ऑर्गेनाइजेशन था वो, तो उसने भी जो जनसंघ को सपोर्ट दे रखा था उस टाइम पे। तो अब उन सारी पार्टियों की विचारधाराएं बिल्कुल अलग थी, लेकिन फिर भी उन्होंने इकट्ठे आना जो है वो मंजूर कर लिया, यानी अलायंस बनना उन्होंने अडॉप्ट कर लिया कि भाई अलायंस बनेंगे, क्यों, सिर्फ कांग्रेस को सत्ता से हटाने के लिए। मेन मोटिव क्या था उनका गठबंधन करने का, कि कांग्रेस को सत्ता से हटाना है भाई, अब पहले तीन आम चुनावों में लगभग हर जगह इसी की मेजोरिटी है, तो अब की बार नहीं होने देंगे, चौथे चुनाव में हम ये नहीं होने देंगे, ठीक है। The socialist leader Ram Manohar Lohia gave the strategy the name of non Congressism. उस टाइम के जो समाजवादी बड़े नेता उभर कर सामने आए उनका नाम था राम मनोहर लोहिया, जिसके बारे में हम अपन, अपने जो है अलग अगले चैप्टर में जो आपका नया टॉपिक भी ये ऐड हुआ है, ठीक है, ये आपका नया टॉपिक ऐड हुआ है नेक्स्ट चैप्टर में, राम मनोहर लोहिया, तो इसको हम अच्छे से उसमें पढ़ेंगे, राम मनोहर लोहिया और उसका सोशलिज्म क्या था। तो उस टाइम पे ये लीडर जो है उभर कर सामने आए और इन्होंने इसको नाम दिया गैर कांग्रेसवाद, नॉन कांग्रेसिज्म, ठीक है। अब इसका रिजल्ट क्या हुआ, पॉलिटिक अर्थक्वेक। पॉलिटिकल अर्थक्वेक यानी कि राजनीतिक जीवन में पूरी तरह से उथल पुथल मच गई, जैसे भूकंप आ जाता है ना धरती पे बिल्कुल ऐसे जो है राजनीतिक जीवन में उथल पुथल उस टाइम पर मच गई। Congress manage to get a majority in Lok Sabha but with the lowest lee of seats and share of vote since 1952। Congress को केंद्र में मेजॉरिटी तो मिली, लोकसभा में सीटें तो मिली, लेकिन उसके मुकाबले बहुत कम थी, जैसे कि उन्नीस सौ बावन में और उन्नीस सौ सत्तावन में, यानी कि पहले दो आम चुनावों में जितनी मेजॉरिटी इसको मिली थी उसके मुकाबले ये कुछ भी नहीं थी। Half of the minister of Indira Gandhi cabinet were defeated including Kamaraj in Tamil Nadu. अब देखो ये जो बड़े बड़े नेता थे इंदिरा गांधी की पार्टी के, के कामराज जो तमिलनाडु से थे, एस के पाटिल जो महाराष्ट्र में चुनाव लड़ रहे थे, अतुल्य घोष जो वेस्ट बंगाल में चुनाव लड़ रहे थे, के बी शाह जो बिहार में चुनाव लड़ रहे थे, ये सब हार गए, ठीक है। रिजल्ट ये हुआ, इतने बड़े बड़े नेता, पहली बार ऐसा हुआ कि ये अपनी स्टेट में हार गए। In the state Congress lost majority in seven state, लगभग सात बड़ी बड़ी स्टेट्स में जो है कांग्रेस हार गई। In two other state defection prevented Congress from forming a government. Defection यानी दल बदल। अब कुछ दो स्टेट ऐसी थी जिनमें कि दल बदल की वजह से कांग्रेस हार गई, ठीक है। दल बदल क्या होता है ये आपकी बुक में प्रॉपर बहुत अच्छी तरह से लेसन में पूरा दिखाया हुआ है कि दल बदल क्या होता है, डिफेक्शन क्या होता है, या वहाँ से अच्छी तरह से पढ़ेंगे कि मान लीजिए एक दल से एक जो है कैंडिडेट खड़ा हुआ है, बीजेपी से कोई कैंडिडेट खड़ा हुआ, ठीक है। इसका उदाहरण जो ताज़ा ताज़ा उदाहरण है इसका हम महाराष्ट्र के चुनावों से ले सकते हैं। दो हज़ार उन्नीस के चुनावों में अभी क्या हुआ था महाराष्ट्र में, वहाँ पर यह हुआ बेटा कि जो शिवसेना है और जो बीजेपी है मिलकर उन्होंने चुनाव लड़ा, ठीक है, और चुनाव जीतते ही शिवसेना ने क्या किया, बीजेपी को छोड़ दिया और कांग्रेस को पकड़ लिया, यानी दल बदल कर लिया। चुनाव किसी और दल से लड़ा, ठीक है, और जीतते ही अपना दल बदल लिया, इसको कहते हैं दल बदल, डिफेक्शन। तो ये भी बड़ी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे भारत के इतिहास में। तो अब ये नौ स्टेट्स कौन सी थी? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, मद्रास एंड केरला, जैसे कि आगे आप मैप में देखोगे तो इन सारी जगह पर जो है कांग्रेस को मेजॉरिटी नहीं मिली, ठीक है। जैसे कि मैप में भी आप देख रहे हो, जो ये रेड कलर में है ना, यहाँ कांग्रेस नहीं है।
ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो अब ये जो है in Madras original party DMK, Madras में क्या हुआ, जो वहाँ की एक क्षेत्रीय पार्टी थी DMK, Dravida Munnetra Kazhagam came to power. This was for the first time that a non-Congress party came to power anywhere in the country on its own. तो ये पहली बार था कि पहली नॉन कांग्रेस पार्टी, और वो भी रीजनल पार्टी, वहाँ की एक छोटी सी क्षेत्रीय पार्टी है जिसको वहाँ लोगों ने वोट दे दिए, उसकी सरकार बन गई। In the other state the coalition government consisted of ideological diverse group. Coalition government क्या होती है, मैंने आपको बताई थी, गठबंधन सरकार, जब छोटे छोटे दल मिलकर एक महागठबंधन कर लेते हैं तो उसे कोलिशन गवर्नमेंट कहते हैं। These were called the संयुक्त विधायक दल। अब इन छोटी छोटी पार्टीज ने, जिसमें कि सीपीआई मेन पार्टी थी, ठीक है, जनता संघ मेन पार्टी थी, उन्होंने इसको क्या नाम दिया, संयुक्त विधायक दल का नाम उन्होंने इस कोलिशन गवर्नमेंट को दिया। In Bihar socialist party SSP and PSP along with CPI and Jansangh came together to form the government. Bihar के बारे में आपको बताया जा रहा है कि इन चार पार्टियों ने, छोटी छोटियों ने मिलकर जो है वहाँ पर अपनी गवर्नमेंट बनाई। In Punjab rival Akali functions Sant group and master group, जिन्होंने सीपीआई के साथ मिलकर साम्यवादी दल। अब देखो उस टाइम की बात हमें एक ही याद रखनी है कि कांग्रेस के ऑपोजिट में जो एक मुख्य पार्टी खड़ी है ना, वो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, साम्यवादी दल, मेन जो उस टाइम का विरोधी एक दल है। आज हम ऑपोजिशन जो मेन देखते हैं बीजेपी के ऑपोजिट में जो खड़ी है वो कांग्रेस है। तो ऐसे ही उस टाइम पे कांग्रेस के ऑपोजिट में क्या थी, सीपीआई। हर जगह इसके खिलाफ जो है इसने सबका साथ दिया। Republican party, Jan Jansangh came together to form the government. Punjab की बात ही आपको बताई जा रही है कि वहाँ इन दलों ने मिलकर जो है सरकार बनाई, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, mid term election 1971 and restoration. अब देखो ना 1971 में दोबारा जब चुनाव होते हैं तो क्या किया, कांग्रेस जो है दोबारा से सत्ता में आ जाती है। अब ऐसा क्या हुआ कि कांग्रेस जो है दोबारा से सत्ता में आ गई, ये आपको थोड़ा सा यहाँ पर बताया जाएगा। The split in Congress after the presidential election in 1969 brought the government to minority. अब देखो उन्नीस सौ उनहत्तर में जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए, यानी राष्ट्रपति को चुनने के इलेक्शन होते हैं, तो government continued with the support of CPI. Indira Gandhi recommended the dissolution of Lok Sabha resulting in mid term election in 1971। 1971 में इंदिरा गांधी ने क्या किया, अब देखो पहले जो चुनाव है हमारे उन्नीस सौ सतासठ में हुए, ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अगले चुनाव उन्नीस सौ बहत्तर में होने थे, हर पाँच साल बाद होते हैं ना चुनाव। तो उससे पहले ही इंदिरा गांधी ने 1971 में जो मिड टर्म इलेक्शन जो होने थे लोकसभा के, ठीक है, इसने क्या किया, इंदिरा गांधी ने क्या किया, अपने ही जो एक पार्टी में टू पार्टी सिस्टम कर दिया, यानी अपने नेताओं की, उसको सिंडिकेट कहा जाता है, ये हम नेक्स्ट चैप्टर में अच्छे से डिस्कस करेंगे। अपनी ही पार्टी में इसने दो ग्रुप बना लिए थे, जो कुछ नेता इसने अपने साथ रखे, ठीक है। तो राष्ट्रपति का जब इलेक्शन हुआ तो कांग्रेस में जो है दो ग्रुप बन गए, कांग्रेस टूट गई।
दो ग्रुप बन गए, एक में जो इंदिरा गांधी और उसके विश्वसनीय नेता उसके साथ थे, और दूसरी में बड़े बड़े नेता जिसको सिंडिकेट भी कहा जाता है, कांग्रेस के ही बड़े बड़े नेता थे जिन्होंने इंदिरा गांधी को भी प्रधानमंत्री बनाया था। अब वो बड़े बड़े नेता थे जिन्होंने इंदिरा गांधी को प्रधानमंत्री क्यों बनाया था कि इंदिरा गांधी जो है अनएक्सपीरियंस्ड है, अभी छोटी है, इसको इतना ज़्यादा अनुभव नहीं है, तो ये हमारे कहने से काम करेगी, मीन्स अपना पुतला बनाने के लिए, अपनी बस एक कठपुतली बनाने के लिए प्रधानमंत्री उन्होंने बना दिया था। बट इंदिरा गांधी ने ऐसा नहीं होने दिया, उसने अपनी अलग ही एक जो है पार्टी बना ली कांग्रेस के अंदर ही, और अपने विश्वसनीय नेता अपने साथ रखे। और ये जो प्रेसिडेंट इलेक्शन जो हुआ, Congress would not more seats than ever. Congress CPI combined tally was 375 seats. Soon after this Indo Pak war added to the popularity of Indira Gandhi and her party swept through the assembly polls of 1972. ठीक है, अब ये जो प्रेसिडेंटल इलेक्शन 1971 में हुए थे, राष्ट्रपति का जो चुनाव हुआ था, मैंने आपको बताया कि कांग्रेस में दो पार्टियां बन गई थी, तो इंदिरा गांधी की जो पार्टी थी ना, उसने जो है राष्ट्रपति को, अपने पसंद के राष्ट्रपति को जो है इलेक्शन में खड़ा कर दिया और उसकी जीत भी हुई। अब इससे क्या हुआ, कांग्रेस में जो है दो पार्ट बन गए, कांग्रेस के दो हिस्से हो गए। ठीक है, उसके बाद जो पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ, ठीक है, और 1972 में जो जब दोबारा से ये जो इलेक्शन हुए उसमें भी इंदिरा गांधी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट इसकी वजह से मिला, क्योंकि इसने जो पाकिस्तान और बांग्लादेश का जो 1971 का जो युद्ध था उसमें भी बहुत अच्छी तरह से पाकिस्तान को अपनी रणनीति से हमने हराया और बांग्लादेश को हमने सिक्योर किया। तो इस नीति की वजह से भी इंदिरा गांधी को जो है सपोर्ट यहाँ पर मिल गया। ठीक है, यानी दोबारा से कांग्रेस ने अपने आप को रिस्टोर कर लिया एक तरह से। पहले तो मेजॉरिटी इसने खो दी, फिर एक तरह से इसने अपने आप को दोबारा से कुछ रीजंस के चलते अपने आप को सिक्योर कर लिया। ये आ, मतलब पूरा जो है थ्रोली आपको अपने सिस्टम जो उसमें जो बुक में है सिस्टम आपका सारा वो उसमें मिलेगा। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं, देखो हमने कोलिशन सिस्टम को पढ़ा, इसमें हमने कोलिशन पार्टीज़ को पढ़ा कि कैसे कांग्रेस को हराने के लिए एक कोलिशन गवर्नमेंट बनाई गई, सभी छोटे छोटे दल आपस में एक साथ मिल गए, कोलिशन गवर्नमेंट उन्होंने बना ली, यहाँ हमने ये पढ़ा। तो अब ये जो है क्या सिस्टम है, ये होता क्या है? तो सबसे पहले हम बाय पार्टी सिस्टम पढ़ेंगे, two party system, multi party system, ये वैसे आपको सारा आपने पढ़ा हुआ है, थोड़ी सी हम इंट्रोडक्शन इसकी ले लेंगे। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वो कोलिशन सिस्टम है, हमने कोलिशन सिस्टम को अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, तो पहले है आपका bi party system. A two party system is a party system in which two major political parties at alliance dominate the political landscape at any point in time. One of the two parties alliance typically hold a majority in the legislature and usually referred to as majority और governing party, while the other is minority और ऑपोजिशन पार्टी। ठीक है, दो पार्टी सिस्टम जहाँ पर होता है उसे हम बाय पार्टी सिस्टम कहते हैं। हमारे भारत में ये सिस्टम कब हुआ था, ये देखो 1977 से 1980 के बीच में जनता पार्टी एंड कांग्रेस, सिर्फ ये दो पार्टियां थी जिनके बीच में द्वंद्व चल रहा था। कहने के लिए और भी छोटी छोटी पार्टीज थी, ठीक है, थी, लेकिन जो मेन एक कंपटीशन है वो दो पार्टियों के बीच में था। The Indian politics assumed characteristics of bi party system at primarily two instance. तो 1970 से 1980 के बीच में जो हमारे चुनाव रहे थे उसमें जो है मेनली टू टू पार्टीज थी, Janata party and Congress. Janata party वही है जो आजकल हम बीजेपी पढ़ते हैं, भारतीय जनता पार्टी, इसी को रिफॉर्म करके भारतीय जनता पार्टी बना दिया गया था। ठीक है, प्रेजेंट में अगर हम बात करें एनडीए एंड यूपीए, ये भी अलायंस है, अलायंस पार्टीज हैं ये। एनडीए नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस जो बीजेपी का अलायंस है, ठीक है, यूपीए जो कांग्रेस का अलायंस है, ठीक है। तो प्रेजेंट में हम जो एक मेन जो कंपटीशन देख रहे हैं वो इन दो पार्टियों में देख रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस। भारतीय जनता जनता पार्टी का अलायंस है एनडीए और कांग्रेस का जो अलायंस पार्टी इन्होंने बना रखी है वो है यूपीए। ठीक है, अब है भाई multi party system. Multi party system, multi party system is a system where there is a presence of a large number of political party which compete with with one another to relatively equal terms. ठीक है, एक दूसरे को कम्पीट कर रही हैं, बहुत सारी पार्टियाँ हैं, एक नहीं है, दो नहीं है, बहुत सारी पार्टियाँ हैं, तो मल्टी पार्टी सिस्टम उसको कहेंगे बहुदलीय प्रणाली, हिंदी में उसको कहते हैं बहुदलीय प्रणाली। India has a multi party system where there are a number of national as well as regional party, बहुत सारी राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टियाँ यहाँ पर हैं। ठीक है, ये सारा जो है वो इसको हम multinational party sorry multi party system है इसको कहेंगे। उसके बाद है कोलिशन सिस्टम। कोलिशन सिस्टम आपको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये आपके भारत के इतिहास की अगर हम बात कर रहे हैं या भारत के हम प्रेजेंट वर्तमान की बात कर रहे हैं तो इसमें कोलिशन सिस्टम का बहुत बड़ा महत्व रहा है, बहुत इंपॉर्टेंस रहा है। कभी कांग्रेस को हराने के लिए अलायंस बनाए गए, कोलिशन सिस्टम बनाए गए, महागठबंधन बनाए गए। आज प्रेजेंट की अगर हम बात करें तो बीजेपी को हराने के लिए कांग्रेस ने बहुत सारे अलायंसेस बनाए हैं, कोलिशन पार्टीज बनाई हैं। ठीक है, तो it is a system where two or more parties come together to form a government because no single party to able the secure majority of its own. अब ऐसी जब सिचुएशन आ जाती है कि एक सिंगल पार्टी को कोई मेजोरिटी नहीं मिल पा रही है तो वो क्या करती है, दूसरे दलों के साथ अपना एक कोलिशन बना लेती है, अपनी फ्रेंडशिप बना लेती है। उसने एक गठबंधन बनाया कि भाई आपको जितने वोट मिलेंगे आप मुझे दे दोगे और हम एक जगह पर सारे जो है एक सिस्टम बना लेंगे, क्योंकि एक सिंगल पार्टी को तो सपोर्ट मिल नहीं रहा है, तो दो तीन पार्टी को जितने वोट्स मिलेंगे वो सारे इकट्ठे एक जगह पर कर लेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम अपनी मेजॉरिटी दिखा देंगे, तो वो आपकी गठबंधन सरकार होती है। Coalition politics has been a new feature of our party system. We have reached a situation where there is no single party government except in some of the states. बहुत बार ऐसा हुआ है, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में ऐसा बहुत बार हुआ है कि 1999 की अगर हम बात करें, उससे पहले उन्नीस सौ बानवे में जब अटल बिहारी वाजपेयी जी को as a Bharatiya Janata party minister उसके जो सदस्य रहे तो उसमें उनको कई बार जो है बिल्कुल भी मेजॉरिटी नहीं मिली, that why उनको कोलिशन करना पड़ा, उनको सीपीआई के साथ जो है हाथ भी मिलाना पड़ा, कई बार ऐसा हुआ। As a result of coalition politics, ideologies of the political parties have taken up back seat. The administration is run through the common minimum programs, which reflects that Pragmatism has become the ruling mantra. We have seen political situation where the Telugu Desam Party supported the BJP led NDA in 1999 and CPI backed the Congress led UPA in 2004 without formally joining the government. अब देखो यहाँ पर आपकी बुक में भी ये टू पिक्चर्स जो हैं दी हुई हैं, ये नीचे देखो ये वाली जो पिक्चर है इसमें, ठीक है। तो कोलेशन सिस्टम में अब देखो ये आपको दिखाया गया है, ये आपकी बुक में भी है, इसमें पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं। इसमें जब वीपी सिंह की सरकार बनी थी, ठीक है, उन्नीस सौ निन्यानवे की आपको ये बात बताई जा रही है कि इसको बाहर से सपोर्ट किसने किया था, बीजेपी ने और सीपीआई ने। अब देखने के लिए अगर वैसे हम देखें तो बीजेपी और CPI, communist party of India और भारतीय जनता पार्टी और साम्यवादी दल, इनकी जो विचारधारा है बिल्कुल ऑपोजिट है, ये बिल्कुल अलग है, इनकी एक दूसरे से कोई विचार नहीं मिलते, कोई इनके प्रोग्रामिंग एक जैसे नहीं होते, इनकी नीतियाँ एक जैसी नहीं है, बट ये दोनों साथ हैं। क्यों साथ आए हैं ये दोनों? ताकि कांग्रेस को सत्ता से दूर रख सकें, है ना। तो मतलब इनका जो एक राजनीतिक लाइफ, एक राजनीतिक जो है विचार को चलाने का, राजनीतिक जीवन को, अपने देश के जीवन को आगे बढ़ाने का सिस्टम जो है वो बिल्कुल बदल जाता है यहाँ पर आकर कोलिशन गवर्नमेंट में। कोलिशन गवर्नमेंट में हम एक दूसरे के साथ क्यों होते हैं? हमारा एक मेन पर्पज़ होता है। पर्पज़ ये नहीं है कि हमने गवर्नमेंट, हमने सरकार बनानी है, हमने अपने रूल्स बनाने हैं, हमने देश को चलाना है, प्रगति करनी है, नहीं। एक मेन मोटिव जो मैं आपको यहाँ बता रही हूँ कि जैसे देखो अभी वीपी सिंह की सरकार थी उन्नीस सौ उनानवे में ये बनी थी, 1989 में, तो वीपी सिंह जो है वो प्रधानमंत्री कब तक बने रहे? जब तक कि इसको बीजेपी का सपोर्ट मिलता रहा बाहर से और सीपीआई का सपोर्ट मिलता रहा। देखो आपको अगर अच्छी तरह दिखे तो ये बीजेपी के लाल कृष्ण आडवाणी हैं, ये वीपी सिंह जो है नीचे आपको दिखाई दे रहे हैं और कठपुतली इनको बनाया हुआ है और इनके ऊपर जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं ना वो है एक तरफ से तो बीजेपी है लाल कृष्ण आडवाणी और दूसरी तरफ CPI communist party of India के ज्योति बासु हैं, ये ज्योति बासु इनका नाम है। तो इन्होंने जो है उस टाइम इनको सपोर्ट करी थी 1989 में, तभी ये अपनी गवर्नमेंट बना सके, ठीक है। अगर ये इनको सपोर्ट ना करते तो क्या होता, कांग्रेस आ जाती, बट ऐसा ये होने नहीं देना चाहते थे। दैट्स वाई इन्होंने अपना कोलिशन बनाया, गवर्नमेंट में आए भी नहीं है और बाहर से ही सपोर्ट इनको कर, इनको इन्होंने वीपी सिंह को कर दिया और ये जो है अलायंस इनके बन गए। तो ये होती है अलायंस गवर्नमेंट, गठबंधन की सरकार, ठीक है। We have seen political situation where the Telugu Desam Party supported the BJP led NDA. Telugu Desam Party ने जो है बीजेपी को सपोर्ट किया, एनडीए बनाई 1999 में। सीपीआई ने किसको सपोर्ट किया? यूपीए को, जो कांग्रेस की अलायंस पार्टी थी 2004 में। तो ये हमें देखने को मिल रहा है कि कैसे जो अलायंस पार्टी है वो कैसे जो है एक महत्व रखती हैं। कभी किसी टाइम में कांग्रेस को सत्ता से बाहर रखने के लिए एनडीए बनाई गई थी, भारतीय जनता पार्टी ने दूसरे छोटे छोटे दलों को अपने साथ मिलाया और कांग्रेस को सत्ता से बाहर रखने की पूरी भरपूर कोशिश की। यही एक कोशिश अगर हम प्रेजेंट की बात करें, आगे हम अपनी लास्ट चैप्टर में इसको डिस्कस करेंगे कि कैसे एनडीए की गवर्नमेंट को दूर रखने के लिए, यानी बीजेपी को सत्ता से बाहर रखने के लिए 2014 में भी महागठबंधन बनाया गया था। कोलिशन, एक पूरी कोलिशन गवर्नमेंट, कोलिशन पार्टीज़ बनाई गई थी, अलायंस पार्टीज़ बनाई गई थी कि बीजेपी को जो है वो सत्ता में नहीं आने देंगे। कांग्रेस ने वो पार्टी बनाई थी अपनी, ताकि उसको बीजेपी को सत्ता से बाहर रख सकें। ठीक है, ऐसे ही बिल्कुल उन्नीस नाइनटीन सिक्सटी सेवन में, उन्नीस सौ सतासठ में कांग्रेस को बाहर रखने के लिए बनाई गई थी। तो dominant feature of India's party system, अब इंडिया का जो पार्टी सिस्टम है उसके कौन कौन से मेन जो फीचर हैं वो आपको यहाँ बताए जा रहे हैं। India has a multi party system as you know, यहाँ पर बहुत सारी पार्टियाँ हैं। The contemporary party system in India has witnessed the emergence of bi party system existing at both, इसमें दोनों हैं, कहीं कहीं पर दो पार्टियाँ मिलकर भी सरकार बना रही हैं और दो पार्टियों का जो डोमिनेंस है वो प्रेजेंट में भी आपको देखने को मिल रहा है। प्रेजेंट में एनडीए और यूपीए, कांग्रेस और बीजेपी में सीधी टक्कर आप, आपको देखने को मिलती है। ठीक है, बाकी जो छोटे छोटे दल हैं वो कोई कांग्रेस के साथ लगा हुआ है, कोई बीजेपी के साथ लगा हुआ है। तो यहाँ पर जो है बाय पार्टी सिस्टम आज भी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर political parties are competitive, competitive देखो भाई कॉम्पिटिशन तो दोनों में होता ही है। The regional political parties have come to play the vital role in the formation of government at the centre. जो रीजनल पार्टीज़ हैं यानी कि जो क्षेत्रीय दल हैं उनका भी बहुत महत्व रहता है सेंटर में गवर्नमेंट बनाने में, क्योंकि वो बड़ी बड़ी पार्टीज़ को सपोर्ट करती हैं। Dominant feature of India's party system, अब इसका जो प्रभुत्व का जो एक महत्व है, प्रभुत्व जो भारत की दलीय प्रणाली का है वो कैसा है। The election is now fought not among parties but the coalition at parties. अब देखो प्रेजेंट में जो चल रहा है ना वो एक सिंगल पार्टी में कोई कंपटीशन नहीं चल रहा है, कोई भी सिंगल पार्टी नहीं लड़ रही है, अलायंस बने हुए हैं, गठबंधन बने हुए हैं, अपनी आपस की जो है कई कई पार्टियों ने मिलकर अपनी एक अलायंस, एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई हुई है, जैसे कि एनडीए, यूपीए। प्रेजेंट में आपको ये दो पार्टी याद रखनी है, एनडीए और यूपीए। ठीक है, parties are focusing on the single emotive issue garner votes. अब देखो पार्टीज का एक सिंगल जो है इशू जो रहता है, वोट्स कैसे कलेक्ट की जाएं। The emotive issue in some of the early election were Garibi Hatao of the nineteen seventies. हर कोई इसके लिए एक नारा देता है, जैसे कि इंदिरा गांधी जी ने दिया था। हम नेक्स्ट चैप्टर में इंदिरा गांधी के बारे में पढ़ेंगे कि उन्होंने अपना नारा दिया था गरीबी हटाओ, ठीक है, 1970 में। Indira's is India of the nineteen eighties, Indira he India है, यानी कि इंदिरा गांधी ही भारत है। ठीक है, taking into the twenty first century, इक्कीसवीं शताब्दी की तरफ ले चलो, under Rajiv in mid 1980। Rajiv Gandhi जब प्रधानमंत्री बने थे उन्होंने ये नारा दिया था कि भारत को कहाँ ले चलो, इक्कीसवीं सेंचुरी में। India shining of 1999, BJP ने नारा दिया था 1999 में, ठीक है, चमकदार, चमकता हुआ भारत। कांग्रेस फील गुड, 2004 में कांग्रेस का क्या नारा था, feel good.
और आम आदमी इन 2009 2009 में आम आदमी पार्टी, अब उन्होंने अपना पार्टी का नाम ही आम आदमी रख लिया। उन्होंने अपना एक नारा ऐसे दिया था कि आम आदमी को आगे आने दो, ठीक है, आम आदमी को आगे आने दो, तो उससे उसकी पार्टी का नाम भी आम आदमी पड़ गया था। तो ये अलग अलग जो है एक नारे, एक सिस्टम, यानी वोट्स कैसे ग्रैब की जाए, how to grab more and more votes, ज़्यादा से ज़्यादा वोट पाने के लिए जो समय समय पर पार्टीज़ ने जो अपने नारे दिए। Parties now look for short term electoral gains rather than build lasting social coalition. Parties का अब दलों का ज़्यादा से ज़्यादा रेफरेंस क्या रहता है लॉन्ग टर्म की बजाय, कि ज़रूरी नहीं है कि लंबे टाइम तक वो रहें, नहीं, कोलिशन गवर्नमेंट अगर कुछ समय तक भी चल पा रही है बहुत अच्छे से तो वो इनफ है, ठीक है। तो ये आपका पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो सिस्टम है, ये चैप्टर आपका यहीं ख़त्म होता है। नेक्स्ट हम इंदिरा गांधी के विषय में पूरा विस्तार से हम अपने नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। टिल then, तब तक के लिए टेक केयर।